Hi guys, आप सभी का welcome है हमारे यूट्यूब चैनल के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि जो ड्रैगन होता है Jormuntide नाम से, तो उसको हम इजीली कैसे ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको मैप ओपन करके दिखाता हूँ कि Jormuntide जो ड्रैगन है वो यहाँ पर अवेलेबल है, लेकिन ये 45 लेवल का होता है। अगर आप इतने हाई लेवल पाल को अभी नहीं पकड़ पा रहे हो, आपका लेवल कम होगा, लेकिन जो ये ड्रैगन है Jormuntide, इसको आप अपनी टीम में शामिल करना चाहते हो तो वो कैसे कर सकते हो आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक देख लीजिए, और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये Jormuntide को कैच करने का सिर्फ दो ही तरीका है। पहला तो ये है कि जो ये मैप में 45 लेवल का बॉस है Jormuntide, इसको आप जाकर पकड़ लो, और दूसरा जो है ब्रीडिंग के जरिए होता है। तो दूसरा तरीका को हम आज के वीडियो में देखने वाले हैं, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों Jormuntide लेने के लिए आपको सबसे पहले 19 लेवल कम से कम करना पड़ेगा, जिससे जो है ये ब्रीडिंग फार्म जो है आपको अनलॉक करना है। और फिर आपको ये जो मटेरियल आप देख रहे हो स्क्रीन पर, इसको कलेक्ट करके आपको ये ब्रीडिंग फार्म बिल्ड करके अपने बेस में लगा लेना है। आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर देख लीजिए मेरा जो ब्रीडिंग फार्म है मैंने यहाँ पर प्लेस किया हुआ है। तो आपको भी ऐसे ही अपने बेस में एक ब्रीडिंग फार्म प्लेस कर देना है। और फिर जो है किस किस पाल का आपको ब्रीडिंग कराना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैंने एक लिस्ट बनाया है, ये देख लीजिए। यहाँ पर जो है रो वाइज आपका ब्रीडिंग का पाल सेट है। तो आप देख लीजिए जो भी आपके पास पाल अवेलेबल होगा उसका आप ब्रीडिंग कराकर Jormuntide ले सकते हैं। जैसा कि पहला ब्रीडिंग कॉम्बिनेशन है नाइट विंग और हेलजाइफर, तो ये दोनों का ब्रीडिंग कराएंगे तो आपको Jormuntide मिल जाएगा। और ब्रीडिंग कैसे कराना है वो भी मैं अभी बताऊंगा। पहले आप कॉम्बिनेशन देख लीजिए, जो आपके पास अवेलेबल रहेगा उसी के साथ आप ब्रीडिंग कराकर Jormuntide ले लीजिए। और दूसरा कॉम्बिनेशन है नाइट विंग और ग्रिसबोल्ट का, तो आप देख लीजिए जो भी आपके पास अवेलेबल होगा। और तीसरा है सियाना मॉथ और ऑर्सेक, फोर्थ है प्राइम और मिनास्टिंग। पता नहीं मैं प्रोनाउंसिएशन सही कर भी रहा हूँ कि नहीं, लेकिन जैसा मुझे समझ आ रहा है मैं वैसे ही नाम बोल रहा हूँ। आप जो है ये पाल का फोटो देखकर समझ जाइए। और लास्ट जो है वो है जेट ड्रैगन और पेन किंग। और इसके अलावा भी Jormuntide का जो ब्रीडिंग कॉम्बिनेशन है वो मैं आपको स्क्रीन में स्क्रीनशॉट शो करा देता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं, ये सारे ब्रीडिंग कॉम्बिनेशन से आपको Jormuntide मिल जाएगा। तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको ब्रीडिंग कैसे कराना है। जैसे कि मैं अभी फर्स्ट वाला में से ब्रीडिंग करा देता हूँ। और ब्रीडिंग कराने के लिए आपको सबसे जरूरी यह है कि एक फीमेल हो और एक मेल हो, कोई भी फीमेल मेल हो सकता है, लेकिन एक फीमेल और एक मेल होना चाहिए। तो सबसे पहले आप ब्रीडिंग कराने के लिए इसको पाल बॉक्स में रखिए। तो यहाँ पर मैं दोनों को पाल बॉक्स में रख देता हूँ। और फिर आपको क्या करना है, जो भी पाल को आप ब्रीडिंग कराना है उसको आप उठाएंगे और फिर उसके बाद जो है ब्रीडिंग फार्म में जाकर आपको असाइन कर देना है। जैसे मैं अभी ये नाइट विंग को उठा कर ले जा रहा हूँ और आपको ब्रीडिंग फार्म में यहाँ पर असाइन कर देना है। तो ये असाइन हो चुका है। अब जो हमारा हेलजाइफर नाम से था वो पाल को हम ढूंढ कर यहाँ पर असाइन कर देते हैं। ये रहा वो। तो यहाँ पर जो है हेलजाइफर को भी हमने असाइन कर दिया है। और अब यहाँ पर देखिए वन मेल और वन फीमेल दिखाई दे रहा है और जो है प्रोसेस बार स्टार्ट हो चुका है। लेकिन जो है आपको अंडा चाहिए तो फिर उसके लिए आपको यहाँ पर एक केक रखना पड़ेगा। मैं ऑलरेडी केक रख चुका हूँ। और अगर आपको पता नहीं है कि ये केक कैसे बनता है, कहाँ से मिलेगा, क्या क्या लगता है, तो उसके लिए हमारे चैनल में ऑलरेडी वीडियो डला हुआ है, आप उसको जाकर देख लीजिए। बहुत ही ईजी तरीके से बताया गया है कि आप ये केक कैसे बना सकते हैं, वो भी आसानी से और ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी में। तो आप उस वीडियो को जरूर से देख लीजिए। उस वीडियो को देखने के बाद आपको केक बना लेना है और इस बक्से में आके डाल देना है। उसके बाद जो है ये दोनों पाल्स ब्रीडिंग करके एग प्रोड्यूस करेंगे तो उसको आपको जो है एग इंक्यूबेटर, जो मैं आपको दिखा देता हूँ एग इंक्यूबेटर कहाँ से मिलेगा। तो यहाँ पर सात लेवल में जो एंशिएंट टेक्नोलॉजी है यहाँ पर एक इंक्यूबेटर होता है, तो इसको आपको अनलॉक कर लेना है। और अनलॉक करने के लिए ये जो पर्पल कलर में एंशिएंट टेक्नोलॉजी पॉइंट है ये लगता है। तो अगर इसके बारे में भी आपको पता नहीं होगा तो हमारे चैनल में वीडियो डला हुआ है, आप उसको जाकर देख सकते हो। और इसको अनलॉक करके आपको बिल्ड कर लेना है। और जैसे ही ब्रीडिंग का प्रोग्रेस बार जो है वो कंप्लीट होगा, फिर उसके बाद एग प्रोड्यूस हो जाएगा और उसको आपको जाकर कलेक्ट कर लेना है। और कलेक्ट करने के बाद जो है आपको जो एग इंक्यूबेटर बनाया हूँ उसमें आपको चले जाना है। जैसे कि यहाँ पर मैं एग इंक्यूबेटर के पास आ गया हूँ, यहाँ पर एफ क्लिक करके जो एग है उसको हम इंक्यूबेट कर लेंगे। और इंक्यूबेट करते ही हमें जो Jormuntide dragon है वो हमें मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो Jormuntide dragon है वो मुझे मिल चुका है। तो अब हम देखते हैं कि ये Jormuntide dragon कैसा दिखता है। तो गाइस देखिए कितना ह्यूज Jormuntide है और उसके सामने जो Jormuntide इग्नस है वो तो एकदम छोटा बच्चा लग रहा है। तो ऐसे ही आप भी करके अपने टीम में Jormuntide शामिल कर सकते हो। तो बस गाइस यही था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।